हेलो स्टूडेंट्स, तो आज हम करने जा रहे हैं Mathematics की Worksheet नंबर 73 और आज की डेट है 30/12/2020 इस worksheet की। सो class 9 अपना नेम, क्लास टीचर नेम ज़रूर मेंशन करेंगे, उसके बाद अपनी worksheet स्टार्ट करेंगे। एक और इम्पॉर्टेंट बात वो ये कि बहुत सारे स्कूल्स में आपको जो वर्कशीट्स हैं इनकी बुक्स प्रोवाइड करवाई गई हैं, तो वो इसीलिए प्रोवाइड करवाई गई है कि आप लोगों को जो worksheet आप कंप्लीट नहीं कर पाए थे या जो worksheet आप सॉल्व नहीं कर पाए हैं, स्किप हो गई है, वो आप सॉल्व कर सकें। ओके, क्योंकि फ्यूचर में अगर आपके एग्ज़ाम आते हैं, जैसा हम हर बार रिपीट करते हैं, तो वो इन्हीं वर्कशीट्स में से आएंगे। आपकी बुक्स के साथ साथ ये worksheet भी बहुत इंपॉर्टेंट है। सो प्रैक्टिस करनी स्टार्ट कर दीजिए और पुरानी worksheet ज़रूर देखें, ज़रूर उन्हें पढ़ें, वो बहुत ज़रूरी है आपके लिए। चलिए आज की worksheet देखते हैं, इसमें क्या आया हुआ है। इसमें रिवीजन दी गई है आपको चैप्टर 7 ट्राइंगल्स, जिसमें कौन-कौन सी वर्कशीट्स हैं जिनकी रिवीजन आपको करवाई गई है। इसमें revision of worksheet number 25, 26 and 27। Okay, अब इसमें आपको सबसे पहले फिलअप्स दिए गए हैं, क्वेश्चन नंबर 1 टू 4, इसमें आपको फिलअप करना है। Then आपको बोला गया है कि select the correct answers in question number 5 to 8। So 5 to 8 आपको क्या करना है, इसमें देखना है कि जो करेक्ट ऑप्शन है उन्हें टिक करना है। ओके, then इसके बाद आपका जो नेक्स्ट क्वेश्चन है ए, अ, नाइन्थ एंड टेंथ, इसमें आपको क्या करना है, सॉल्व करना है। सो इसमें नाइन्थ में तो आपको एक्स की वैल्यूज़ बतानी है, जो आप देख रहे हैं यहाँ पे एक्स शो कर रखा है, आपको वैल्यू बतानी है। और टेंथ क्वेश्चन में आपको बताना है the length of Q R. Okay, तो चलिए इन्हें सॉल्व करते हैं स्लाइड्स पर और समझते हैं कि वन बाय वन हम हर क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करेंगे। Then Covid appropriate behaviour दिया गया है, C A B message, wash your hands with soap and water regularly, अपने हाथों को सोप से और पानी से रेगुलरली आपको वॉश करना है। ओके, सो यहाँ पे जो आपका फर्स्ट क्वेश्चन है फिल इन द ब्लैंक्स, इसमें आपको फर्स्ट टू फोर्थ क्वेश्चन में बताना है सेंटेंस के अकॉर्डिंग कि क्या पूछा गया। लाइक फर्स्ट है कि a line segment joining the vertex to the mid point of the opposite side of a triangle is known as median of the triangle. तो आपको बोला गया a line segment joining the vertex of the mid point of the opposite side of a triangle is known as median of the triangle. Okay, so आप ये पढ़ चुके हैं। Then इसके बाद सेकेंड है triangle is a triangle in which two sides are of equal lengths is called an isosceles triangle. जिसकी दो साइड्स इक्वल लेंथ की होती हैं ट्रायंगल की, तीन तरीके के ट्रायंगल होते हैं ना, इक्विलेटर, देन मैं दोबारा ड्रॉ कर देती हूँ। लाइक इक्विलेटर, तीनों साइड्स इक्वल होती हैं, तीनों एंगल्स भी। उसके बाद आता है आपका स्केलन, जिसकी तीनों साइड्स अलग होती हैं और एंगल्स भी अलग होते हैं। उसके बाद आता है आपका आइसोलेस, जिसकी दो साइड्स इक्वल होती हैं और दो एंगल्स इक्वल होते हैं, एक साइड और एक एंगल अलग होता है। सो यहाँ पे आइसोलेस की बात की गई है। देन, देन थर्ड में आपको बोला गया है कि dash is the longest side among all the sides of a right angle triangle. जो राइट एंगल ट्राइंगल होता है मीन्स जिसका एक एंगल 90 डिग्री का होता है, इसमें आपको बोला गया है कि कौन सी साइड लॉन्गेस्ट साइड होती है, ओके, राइट एंगल ट्राइंगल में, तो वो होती है हाइपोटेनस। ओके, देन है each angle of an equilateral triangle is of dash. Equilateral triangle का हर एंगल कितने डिग्री का होता है? 60 डिग्री का होता है। ओके, नेक्स्ट है आपका fifth question, in a right angle triangle A B C if angle B equal 90 degree then which of the following is true. आपको बोला गया है कि एक राइट एंगल ट्राइंगल है, ओके, मीन्स ये 90 डिग्री का है और आपको बोला भी गया है कि जो बी एंगल है वो 90 डिग्री का बन रहा है। ए बी सी क्या है, एक ट्राइंगल है जिसमें बी 90 डिग्री का एंगल है, तो आपको बताना है कि इसके अकॉर्डिंग कौन सा पाइथागोरस थ्योरम में कौन सा प्लेस आपको देखना है। तो आपको हमेशा इतना याद रखना है कि हाइपोटेनस जो होता है आपको उसको लिखना होता है ए सी का स्क्वायर देन इक्वल लिखेंगे और फिर ए बी का स्क्वायर प्लस बी सी का स्क्वायर। तो आप यहाँ देखेंगे कि ए बी का स्क्वायर प्लस बी सी का स्क्वायर और एक साइड क्या है ए सी का स्क्वायर। अब देखिए ए सी का स्क्वायर ऊपर लिखते हैं बट आपके ये फॉन्ट में नहीं है स्क्वायर ऊपर लिखने के लिए, सो मैंने यहाँ पे इसको शॉर्ट में नीचे लिखा है, तो आप इसे करेक्ट करेंगे अपनी कॉपी में। नेक्स्ट क्वेश्चन है how many maximum altitudes does a triangle have. एक ट्राइंगल में मैक्सिमम एल्टीट्यूड कितने हो सकते हैं? सो अगर आप देखें तो एक ट्राइंगल ये है, इसमें मैक्सिमम एल्टीट्यूड कितने हो सकते हैं? 1, 2, 3। ओके, सो ये 3 हैं, एक ट्राइंगल में 3 मैक्सिमम एल्टीट्यूड हो सकते हैं। इसके बाद सेवन्थ है in a right angle triangle A B C if angle B equal 90 degree, B C equal 3 centimetre and A C equal 5 centimetre, then the length of side A B is. आपको बोला गया है कि एक राइट एंगल ट्राइंगल है और जो बी है ये है 90 डिग्री। ए बी सी क्या है, एक ट्राइंगल है जिसमें बी 90 डिग्री दिया गया है, देन बी सी आपको बोला गया है कि 3 सेंटीमीटर है, ए सी है 5 सेंटीमीटर, तो आपको ए बी की वैल्यू बतानी है। अब ए की, ए बी की वैल्यू के लिए क्या करेंगे, पाइथागोरस थ्योरम लगाएंगे। ओके, पाइथागोरस थ्योरम में आप क्या करेंगे, सबसे पहले लिखेंगे ए सी का स्क्वायर इक्वल ए बी का स्क्वायर, plus B C का स्क्वायर। अब ए सी की वैल्यू क्या है, ये है फाइव। ए बी की वैल्यू क्या है यहाँ पर, ए बी की वैल्यू आपको फाइंड करनी है तो आप एज इट इज़ इसको लिख देंगे। देन बी सी की वैल्यू है थ्री, सो थ्री को थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे, सो थ्री थ्री जो नाइन, देन फाइव फाइव जो ट्वेंटी फाइव। देन इसके बाद ट्वेंटी फाइव का माइनस करेंगे नाइन से, सो आपका आंसर आ जाएगा सिक्सटीन। और सिक्सटीन का आप अगर स्क्वायर करेंगे सो आप क्या देखेंगे कि sixteen four multiply four, okay. So यहाँ पे आप जब इसे बाहर लेके आएंगे पेयर में तो क्या हो जाएगा, फोर सेंटीमीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एट, इसमें बोला गया if in a triangle we join a vertex to a point on opposite side which divides that side in the ratio one is to one, then what is the special name of that line segment. तो आपको बोला गया है लाइक ये ट्राइंगल है, इसमें अगर आप इसको डिवाइड करते हैं, ठीक है, ये कौन सी लाइन है, median. So one is to one के रेशो में इक्वली आपको इसको क्या करना है, यहाँ पे आपको इक्वली इसको आ, बीच में से, जैसे ये मिड पॉइंट है आपका, मान लीजिए पी है, ओके। सो ये किस में डिवाइड कर रहा है, इक्वली डिवाइड कर रहा है। सो इसे हम वन इस टू वन के रेशो में जब डिवाइड करते हैं तो इसे क्या कहते हैं, इसे हम कहते हैं मीडियन। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइन्थ, इसमें आपको, इसमें आपका सॉल्यूशन जो है बहुत बड़ा है, तो इससे पहले क्वेश्चन देख लेते हैं। Find angle x in each figure, सभी में आपको एक्स की वैल्यू बतानी है। चलिए आंसर देख लेते हैं। जैसे नाइन का फर्स्ट पार्ट है, सबसे पहले गिवन क्या है, ट्राइंगल ए बी सी आपको गिवन है जिसमें एंगल बी नाइन्टी डिग्री है, ए बी इक्वल है बी सी, ठीक है, ए बी और बी सी ये आपको गिवन है। अब आप सोचेंगे कैसे गिवन है, मीन्स अगर ये ट्राइंगल है इसमें ऐसे दिया गया है, इसका मतलब क्या होता है कि ये वाली साइड इस वाली साइड के इक्वल है जब आपको ऐसी दो लाइंस दी गई हैं, ठीक है, सेम दी गई हैं। अगर आपको ट्राइंगल में ऐसे भी दिया गया कि वन और वन वन लाइन भी दी गई, इसका मतलब ये दोनों इक्वल हैं। सो ऐसे ही आप जो गिवन है वो लिखेंगे। इसके बाद x इक्वल किसके है, एंगल ए और एंगल सी के, ठीक है। अगर आप देखें तो यहाँ पे आपको ए दे रखा है, जो एंगल ए है वो x के बराबर है और angle C angle A equal होंगे, क्यों, क्योंकि साइड्स इक्वल है, angle opposite to equal sides are equal. So ये आपकी फर्स्ट इक्वेशन बन जाएगी। देन इसके बाद एंगल ए आपको फाइंड करना है। सो इसके लिए आप क्या कर सकते हैं, आप तीनों साइड्स को जब ऐड करेंगे, sum of all three angles in triangle is 180 degree, ये 180 डिग्री होता है। तो इसके लिए आप क्या करेंगे, तीनों साइड्स को यहाँ पर ऐड कर देंगे। ओके, सो यहाँ पे अभी हमने लिखा था जस्ट फर्स्ट इक्वेशन जब आपने देखी तो उसमें ए और सी एक्स थे, तो इनके प्लेस पर लिख सकते हैं आप ये, और एक्स प्लस एक्स कितना हो जाएगा, टू एक्स, नाइन्टी डिग्री वो इस साइड आके वन एटी से सब्ट्रैक्ट हो जाएगा। देन यहाँ पे टू एक्स इक्वल 90 डिग्री आ जाएगा। अगर टू को इस साइड लेके आएंगे तो डिवाइड, यहाँ पे आप देखेंगे डिवाइड हो जाएगा ये, और कैंसिल कर देंगे तो 45 डिग्री हो जाएगा। सो एक्स की वैल्यू 45 आ गई। Then angle A equal 45 degree equal X equal angle C. So यहाँ पे ऐसे ही आपको सेकंड का सॉल्यूशन जो है वो करना है। सेकंड ज़्यादा सिंपल है, क्यों? क्योंकि आपको इसमें सॉल्यूशन नहीं करना, डायरेक्ट दिए गए जो जैसे नंबर्स हैं उन्हें ध्यान देना, उसके अकॉर्डिंग आपका आंसर आ जाएगा। लाइक ट्रायंगल ए बी सी आपको गिवन है, एंगल सी आपको गिवन है 40 डिग्री, और इसके बाद आपको एंगल सी और एंगल बी जो है इक्वल दिए हैं, क्योंकि A B equal A C है, दोनों साइड्स इक्वल है तो दोनों एंगल्स इक्वल होंगे। Angle, angle opposite to equal sides are equal. So इसके बाद एंगल सी 40 डिग्री है, सो एंगल बी भी 40 डिग्री हो जाएगा। So angle B equal 40 degree equal X. Third है यहाँ पे गिवन आपको क्या क्या है, triangle A B C, A B equal A C, angle C 45 degree, ये आपको गिवन है। So angle C angle A के बराबर होगा, रीज़न लिखा हुआ है, मैं बार बार रीड नहीं करूँगी क्योंकि सेम रीज़न आपको सभी पार्ट्स में देना है। देन एंगल ए इक्वल होगा 45 डिग्री और एंगल बी आपको यहाँ पे फाइंड करना है। सो तीनों साइड्स को अगर आप देखें, तीनों एंगल्स को ऐड करेंगे तो 180 डिग्री हो जाएगा, रीज़न लिखेंगे। और उसके बाद अगर आप देखें तो एंगल सी और एंगल ए इक्वल है 45 45, तो इन दोनों को ऐड करके 180 से सब्ट्रैक्ट कर देंगे। देन यहाँ पे कित-, कितना हो जाएगा, एक्स की वैल्यू आ जाएगी 90 degree. Okay, so B angle B equal 90 degree equal X. Okay, then इसका लास्ट पार्ट है given triangle A B C. So यहाँ पे एंगल ए दे रखा है आपको, अ, 100 डिग्री और A B equal A C दे रखा है। सो एंगल बी और एंगल सी, जैसा फर्स्ट पार्ट आपने किया था वैसे ही है, ये भी सेम टू सेम वैसा ही आपको इसमें नंबर चेंज करके दे दिया गया है। आपको एंगल बी एंगल सी और ये दोनों क्या हैं, एक्स हैं, दोनों की वैल्यू सेम होगी। और उसके बाद आपको यहाँ पे एंगल ए एंगल बी और एंगल सी ऐड करना है, जो वैल्यूज़ आपको पता है वो पुट करेंगे। सो टू एक्स आ जाएगा यहाँ पे, then two x equal eighty degree. Okay, hundred से वन एटी माइनस होगा, सो एटी आपका यहाँ पे आंसर आ रहा है। देन कैंसिल करेंगे वैल्यू, सो एक्स की वैल्यू 40 डिग्री आ जाएगी। सो यहाँ पे लास्ट में लिखेंगे angle B equal angle C equal 40 degree equal X. So यहाँ पे ये बहुत ईजी थे। लास्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, question number 10। Triangle P Q R is right angle at Q. If PQ equal 35 centimeter and PR equal 37 centimeter, then find the length of QR. So आपको यहाँ पे क्या बोला गया है, आपको बोला गया है कि ट्रायंगल पी क्यू आर है, राइट एंगल ट्रायंगल है, जैसा फिगर में आप देख सकते हैं, और जो क्यू है ये 90 डिग्री है। देन पी क्यू आपको दे रखा है 35, पी आर दे रखा है 37 और क्यू आर आपको फाइंड करना है।
सो ये बहुत ईजी है, इसमें आपको पाइथागोरस थ्योरम लगाना है। सबसे पहले जो गिवन है वो लिखेंगे, तो ये मैं बता नहीं रही हूँ, आप खुद से लिख सकते हैं। फाइंड क्या करना है ये भी लिखना है, पाइथागोरस थ्योरम लगाना है। आपको पता है कि हाइपोटेनस सबसे पहले लिखते हैं, उसका स्क्वायर करेंगे इक्वल, आप क्या करेंगे यहाँ पे परपेंडिकुलर बेस ये लिखेंगे, इनका स्क्वायर करेंगे। सो थर्टी फाइव और थर्टी सेवन आपको गिवन है, दोनों का स्क्वायर करेंगे, सब्ट्रैक्ट करेंगे, देन आपका आंसर आ जाएगा वन हंड्रेड फोर्टी फोर। और इसके अलावा आपको क्या करना है, अब इसका जो क्यू आर का रूट है, ठीक है, इसका अगर आप एलसीएम सॉल्व करें, एलसीएम निकालें तो वन फोर्टी फोर को जब सॉल्व करेंगे सो यहाँ पे ट्वेल्व मल्टीप्लाई ट्वेल्व आ जाएगा और इसे आप बाहर लेके आएंगे तो, अ, वन इनका पेयर है, बाहर आएगा तो ट्वेल्व सेंटीमीटर हो जाएगा। सो यहाँ पे आपको लेंथ मिल जाएगी क्यू आर की, the length. So last statement लिखेंगे, therefore the length of Q R is twelve centimetre. आपको सभी क्वेश्चन अगर समझ आए हैं तो कमेंट करके ज़रूर बताएं। उसके अलावा वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करना बिल्कुल ना भूलें।
Thank you.